डिज़ाइनर और महंगे कपड़े पहन के आप शादी विवाह या धार्मिक अनुष्ठान में आपने पार्टिसिपेट तो कर लिया, घर आके आपने देखा तो पता चला कि कपड़ों में कई जगह तेल के दाग लग चुके हैं। कहाँ लगा, कैसे लगा, पता नहीं।
सही पकड़े हैं।
अब ज़रूरत है उस तेल के दाग को निकालने की। निकालने गए, नहीं निकल रहा है, थोड़ा बहुत निकला लेकिन ब्लैक स्पॉट या मटमैला सा दाग वहाँ पे रह गया। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इस वीडियो पे बने रहिए, समाधान आपको ज़रूर मिलेगा। तो आइए प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि किस तरीके से महंगे से महंगे कपड़ों में साड़ी हो, dupatta हो, designer suit हो, उसमें से आप तेल के दाग निकाल सकते हैं, चाहे वो रंगीन हो या सफ़ेद, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो भी घर में उपलब्ध सामग्री से।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
तो फिर देर किस बात की,
चलिए शुरू करते हैं।
यह एक ladies dupatta है, कॉटन में मिक्स है और ये मस्टर्ड ऑयल मैं इस पे लगा रहा हूँ आपके सामने। ज़्यादा मात्रा में मैंने लगा दिया है इस पर। इसको बराबर तरीके से राउंड राउंड लगा दिया है मैंने। अब इसको देखिए गहराई से नीचे भी इसका जो पैड लिया है मैंने उस पर भी आ गया बोर्ड पे। ये सरसों का तेल है और इसको दो घंटे तक हमने सूखने के लिए रख दिया है। उसके बाद मैं ला रहा हूँ। हंड्रेड परसेंट सूखा नहीं है लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक जहाँ पे लगा तो उसके चारों तरफ फैल गया है। कोई भी टिश्यू पेपर लेंगे, नीचे इसका टिश्यू पेपर रख देंगे और उसके बाद से कोशिश करेंगे जितना ज़्यादा से ज़्यादा इस पर ऑयल ये एब्जॉर्ब कर ले टिश्यू पेपर। कई लोग यहाँ पे ये कहेंगे सर ये ताज़ा दाग है तो कोई भी निकाल देगा, लेकिन यकीन मानिए फ्रेंड्स, आप अगर कोई दाग सूख भी गया हो तो भी इस सिस्टम को आप करेंगे तो वह काफ़ी हद तक निकल जाएगा। टिश्यू पेपर से हमने नीचे और ऊपर दोनों तरीके से पोंछ दिया है। ज़्यादा इस पर रब नहीं करना है, नहीं तो ये दाग और ज़्यादा ख़राब हो जाता है। ये सफ़ेद पाउडर हमने लिया है baking soda, जिसको हम सोडियम बाइकार्बोनेट कहते हैं। अगर ये आपको नहीं मिल रहा है तो घर में कोई पाउडर होता है वो आप ले लीजिए। अगर वो भी नहीं मिलता है तो starch पाउडर आता है, अरारोट आता है, उसको आप ले सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप मैदा ले सकते हैं। और इस पर बराबर मतलब एक मोटी सतह आप जितना दाग का एरिया आपको दिख रहा है उस पर आप फैला दीजिए, चाहे दाग सूखा हो या गीला हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे मैं फैला रहा हूँ, पूरा कवर कर दीजिए, तकरीबन दिखाई ना दे। दस मिनट तक आप छोड़ दीजिए तो आप देखेंगे काफ़ी हद तक इस पर चिपक गया है। और इसमें मैं गिरा रहा हूँ acetic acid. acetic acid आपको नहीं मिल रहा है तो घर में जो अचार वगैरह में डालते हैं वाइट विनेगर, उसको ले सकते हैं। वो भी नहीं मिल रहा है तो दो तीन नींबू का रस आप ले लीजिए, वो भी काम करेगा, लेकिन थोड़ी सी प्रक्रिया स्लो हो जाएगी। थोड़ा सा साफ पानी भी इसमें हम लगाएंगे और देखेंगे झाग होने लगा तो अब ब्रश की सहायता से एक बराबर पेस्ट के रूप में जहाँ जहाँ पे stain है उस एरिया, पूरे एरिया पे फैला देंगे और फिर कुछ समय तक इसको छोड़ेंगे। और फिर हमने ये लिक्विड डिश वॉश लिया है। ध्यान रहे दोस्तों, रंगीन कपड़ा हो तो आपको यही लेना है। विम बार जो टिकिया आती है उसको नहीं लेना क्योंकि वो ज़्यादा हार्ड होता है। अगर सफ़ेद कपड़ा हो तो ले सकते हैं, रंगीन कपड़ा है तो dish wash liquid ही आपको लेना है। विम बार जो या कुछ इस तरह का जो टिकिया होती है उसको नहीं लेना है। ब्रश की सहायता से प्यार से इसको आप रब करिए, ज़्यादा ताकत नहीं लगाना है। हमारा रगड़ने का उद्देश्य नहीं है, उद्देश्य बस ये है कि हम चारों तरफ फैला दें। कुछ दूर के, कुछ देर के लिए हमने छोड़ दिया है और फिर से थोड़ा सा baking soda या जो भी आपके पास हो, कॉर्न starch हो, वो भी नहीं मिलता है तो eno है, eno भी आप लगा सकते हैं। और इसके बाद से आप 10-15 मिनट के बाद से आप इसको साफ़ पानी से धुल दीजिए। आप देखेंगे काफ़ी हद तक दाग निकल गया है। अगर नहीं निकलता है तो एक दो बार प्रक्रिया को आप रिपीट कर सकते हैं। जो सूखा दाग हो उसको हल्का सा पानी से गीला कर लीजिए, फिर starch वगैरह इस पर अप्लाई करेंगे तो चिपक जाएगा उस पर। आप देखिए एक भी स्पॉट इस पर नहीं है, सारा स्पॉट निकल चुका है। एक बार साफ पानी से, ज़्यादा मात्रा में पानी लेके मैंने इसको खंगाल दिया है। फिर देखते हैं इसका रिजल्ट कैसा आ रहा है। यकीन मानिए आप इस ट्रिक को ट्राई करिए, आपका काम हो जाएगा। लेकिन कमेंट करने के लिए बहुत कुछ कहेंगे लोग, सूखा रहता तो नहीं निकलता है, गीला है तो वगैरह, लेकिन आप इसको ट्राई करिए, आपका काम हो जाएगा। अब मैं इसको खोल के दिखा रहा हूँ। ये जो बकेट है इसके ऊपर आप देखिए, थोड़ा भी इसमें तेल का दाग नहीं दिखाई देगा आपको, वो निकल जाएगा इस ट्रिक से। तो आप यूज करिए और कपड़े को साफ़ करिए। सूखने के बाद से आप देखिए थोड़ा भी दाग नहीं है। मैंने इसको खंगाल के धूप में सुखा दिया था, कोई भी stain इस पर नहीं बचा है। तो आपने देखा, तेल के दाग निकालना अब कोई मुश्किल काम नहीं है। अगर कुछ ऐसे आपके मनपसंद कपड़े वार्डरूम में पड़े हुए हैं केवल तेल की दाग की वजह से, तो उनको बाहर निकालिए और इस मेथड को अप्लाई करिए। तेल के दाग निकल जाएंगे तो आपके मनपसंद कपड़े को आप दोबारा प्रयोग कर पाएंगे।
म्यूजिक।
तो उम्मीद कर रहा हूँ ये ट्रिक आपके लिए लाभदायक होगा। इस वीडियो को आपने पूरा देखा, मन से देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह के यूजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रह सकते हैं।
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।